हर हर महादेव। भक्तों, आज मैं आपको लेकर आई हूँ त्र्यंबकेश्वर मंदिर में। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से ये एक है। यही एक ऐसा ज्योतिर्लिंग है जहाँ आपको ब्रह्मा, विष्णु और महेश के एक साथ दर्शन होते हैं। इसके अलावा ये भगवान गणेश की जन्मभूमि भी है। भगवान शिव को त्र्यंबकेश्वर कहा जाता है क्योंकि वे ब्रह्मा, विष्णु और महेश के प्रतीक माने जाते हैं। त्र्यंबकेश्वर मंदिर में तीन छोटे शिवलिंग स्थापित हैं जो त्रिदेवों का प्रतिनिधित्व करते हैं। इस मंदिर में ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास माना जाता है। अतः जो भी इस मंदिर में दर्शन करता है उसे तीनों देवों ब्रह्मा, विष्णु और महेश के दर्शन स्वतः ही हो जाते हैं। मंदिर में जब भी आप दर्शन करने के लिए जाएं, दो से तीन घंटे की लाइनें हमेशा आपको मिलेंगी। हम लाइनों में खड़े हुए हैं। बहुत सारे भक्त अपने साथ छोटे बच्चों को भी लाए हुए हैं और बच्चे चिल्ला चिल्ला कर गाना गा रहे हैं। बाबा का घर दूर है, जाना जरूर है। बाबा का घर दूर है, जाना जरूर है। बहुत अच्छा लग रहा है। नन्हे मुन्ने भक्त जोर जोर से गा रहे हैं। जब तक हम लाइनों में लगे हैं, मैं आपको इस मंदिर से जुड़ी कहानी सुनाती हूँ और फिर बाद में यहाँ पर पहुँचने का रास्ता भी बताऊँगी, सब कुछ बताऊँगी। तो अब आप कहानी सुनिए। पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन समय में ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों पर एक आश्रम में गौतम ऋषि, उनकी पत्नी अहिल्या रहते थे। वहीं तपस्या करते थे। वहाँ रहने वाले लगभग सभी ऋषि उनसे ईर्ष्या करते थे। बात बात पर नीचा दिखाने और परेशान करने के प्रयासों में जुटे रहते थे। एक बार सभी ऋषि मुनियों ने धोखे से गौतम ऋषि पर गौहत्या का आरोप लगा दिया। जब गौतम ऋषि ने गौहत्या के दोष से मुक्ति पाने के लिए हल मांगा तो सभी ऋषियों ने गोहत्या के पाप का प्रायश्चित करने के लिए गंगा नदी को ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों पर लाने के लिए कहा। गंगा माँ को प्रसन्न करने के लिए गौतम ऋषि ने शिवलिंग की स्थापना कर पूजा अर्चना करनी आरंभ कर दी। गौतम ऋषि की तपस्या से भगवान शंकर और देवी पार्वती अत्यंत प्रसन्न हुए और वहां प्रकट हो गए। हर हर महादेव। जब शिवजी ने उनसे वरदान मांगने के लिए कहा तो उन्होंने वरदान स्वरूप गंगा माँ को इस स्थान पर लाने के लिए कहा। हर हर गंगे। इस पर गंगा देवी ने यह प्रार्थना की और कहा कि मैं इस स्थान पर तभी निवास कर सकती हूँ जब मुझे अपनी जटाओं में धारण करने वाले भगवान शिव भी यहीं पर वास करें। माता गंगा के कहने पर ही भगवान शिव ने वहां वास करने का निर्णय लिया और श्री त्र्यंबकेश्वर शिव ज्योतिर्लिंग के रूप में स्थापित हो गए। तभी से माता गंगा वहाँ गौतमी के रूप में बहती चली आ रही है, जिसे हम गोदावरी के नाम से जानते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, भगवान शिव को समर्पित त्र्यंबकेश्वर मंदिर काले पत्थरों से निर्मित किया गया है। मंदिर की दीवारों पर इतनी सुंदर नक्काशी की गई है कि अगर आप कागज कलम लेंगे ना तो भी पेन से पेपर पर भी इतनी अच्छी नक्काशी नहीं कर पाएंगे। और वो नक्काशी किस तरह की गई होगी, सिर्फ छेनी और हथौड़े के द्वारा, कोई मशीनें नहीं होती थी तब।
मंदिर में चारों तरफ दरवाजे बने हुए हैं। इनमें से पश्चिम वाला दरवाज़ा जो है वो विशेष तीज त्योहार के मौके पर ही खुलता है। वहीं मंदिर की पूर्व दिशा की ओर एक चौकोर मंडप बना हुआ है। यहाँ भगवान शिव की हीरों से जड़ी प्रतिमा है। दीवारों पर बनी सुंदर नक्काशी, काले और विशाल पत्थर सभी बहुत ही आकर्षक हैं। यहाँ पर हमने दीपक भी जलाया और बाहर से मंदिर की आरती भी की। और मंदिरों की तरह यहाँ पर भी मंदिर के अंदर कैमरा और फ़ोन ले जाना मना है, इसलिए मैं आपको बाहर से पूरा दिखा रही हूँ। अंदर जब हम दर्शन करने गए थे तो अंदर एक छोटे से गड्ढे में तीन छोटे-छोटे शिवलिंग स्थापित हैं। इन तीनों शिवलिंगों में त्रिदेव ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास है। लेकिन जब हम लाइनों में लगे थे तो इस तरह दर्शन करने के लिए वहाँ पर कैमरे से पूरा पिक्चर करा जा रहा था, इसलिए मैंने आपको दर्शन आसानी से करा दिए। बड़े-बड़े टीवी लगे हुए हैं जिस पर live दिखाया जा रहा है दर्शन। त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो उसके लिए आपको नासिक आना होगा। नासिक स्टेशन से त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर की दूरी 40 किलोमीटर है, जिसे आप आसानी से ऑटो रिक्शा से कर सकते हैं। अगर आप बाय प्लेन आना चाहते हैं तो सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा है, जिसकी यहाँ से दूरी 175 किलोमीटर है। दूसरा सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा औरंगाबाद में है, जिसकी यहाँ से दूरी 210 किलोमीटर है। दोनों ही स्थानों से आप आसानी से टैक्सी से यहाँ पर पहुँच सकते हैं। यहाँ पर बाहर से हमने यहाँ रुद्राक्ष भी खरीदे, क्योंकि यहाँ पर रुद्राक्ष बहुत ही अच्छे मिल रहे थे। इसके अलावा पुराने सिक्के, शंख और शिवलिंग भी यहाँ से खरीदे जा सकते हैं। त्र्यंबकेश्वर मंदिर आएँ तो इसके आसपास की बहुत सारी जगहें हैं जिन्हें आपको ज़रूर देखना चाहिए। video लंबी हो जाएगी, इसलिए बाकी की जानकारी दूसरी video में दूंगी। बारह ज्योतिर्लिंगों की यात्रा पर हूँ, देखते रहिए मेरा चैनल varsha jain blog. जल्द मिलते हैं दूसरे video में।